जय हिंद, नमस्कार साथियों, कैसे हो आप? आशा करते हैं आप सभी लोग ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel Nitesh GK study IQ पर। आज का टॉपिक हमारा polity gk से संबंधित 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। यदि आप इनमें से किसी प्रश्न को उत्तर पहले से जानते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल न भूलें। वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में जो भी प्रश्न देखेंगे वो आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखें। वीडियो के लास्ट में एक प्रश्न है जिसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है। तो अब बिना वक्त गवाए हम वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। राष्ट्रपति देश में आपात स्थिति की घोषणा निम्नलिखित में से किसके लिखित परामर्श प्राप्त करने के बाद ही कर सकता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, संघीय मंत्रिमंडल के। मतलब राष्ट्रपति देश में आपात स्थिति की घोषणा संघीय मंत्रिमंडल की लिखित परामर्श प्राप्त करने के बाद ही कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान सभा के सम्मुख किसने संविधान की प्रस्तावना प्रस्तावित की थी? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। मतलब संविधान सभा के सम्मुख पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की प्रस्तावना प्रस्तावित की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्थानीय एमपी तथा एमएलए गण निम्नलिखित में से किसके पदेन सदस्य होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, पंचायत समिति के। मतलब स्थानीय एमपी तथा एमएलए गण पंचायत समिति के पदेन सदस्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मौलिक अधिकारों पर निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, उच्चतम न्यायालय द्वारा। मतलब मौलिक अधिकारों पर उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्थानीय निकायों पर राज्य सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, नियम निर्धारण पर। मतलब नियम निर्धारण क्षेत्र में स्थानीय निकायों पर राज्य सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोकप्रिय प्रभुसत्ता का समर्थन किया था। तो इसका सही आंसर होगा आपको option number D, T H Green ने। मतलब लोकप्रिय प्रभुसत्ता का समर्थन टी एच ग्रीन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी अधिनियमित संविधान का सबसे पहले उदाहरण है। तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, अमेरिकी संविधान। मतलब किसी अधिनियमित संविधान का सबसे पहले उदाहरण अमेरिकी संविधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा अध्यक्ष। मतलब विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन लोकसभा अध्यक्ष करता है। साथियों, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके यह जरूर बताएं आप, आपका स्कोर कितना रहा, मतलब इनमें से कितने प्रश्नों के जवाब आपको पहले से पता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी राज्य के राज्यपाल को निम्नलिखित में से किसकी शक्ति नहीं है?
तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, विधानसभा स्थगित करने की। मतलब किसी राज्य के राज्यपाल को विधानसभा स्थगित करने की शक्ति नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से उच्चतम न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number A Sunanda Bhandare. मतलब उच्चतम न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश सुनंदा भंडारे थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number A Meira Kumar. मतलब पंद्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष मीरा कुमार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति के द्वारा। मतलब भारत में वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पुडुचेरी को भारतीय संघ में कब सम्मिलित किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी 1956 में। मतलब पुडुचेरी को भारतीय संघ में 1956 में सम्मिलित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद, निम्नलिखित में से किस समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा का अध्यक्ष होता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए नियम समिति का। मतलब नियम समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा का अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए राज्यपाल। मतलब राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा कब भंग होती है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी कभी नहीं। मतलब राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए लोकसभा के। मतलब भारत में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान द्वारा मौलिक अधिकार दिए गए हैं। तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी समस्त देशवासियों को। मतलब भारतीय संविधान द्वारा मौलिक अधिकार समस्त देशवासियों को दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number A Fazal Ali. मतलब राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष फजल अली थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रहवीं लोकसभा में अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए कितने स्थान आरक्षित हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी चौरासी। मतलब पंद्रहवीं लोकसभा में अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए चौरासी स्थान आरक्षित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी लोकसभा अध्यक्ष। मतलब संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत गणतंत्र कब बना था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए 26 जनवरी 1950 को। मतलब भारत गणतंत्र 26 जनवरी 1950 को बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब सम्मिलित किए गए थे? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 1976 में। मतलब भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य 1976 में सम्मिलित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी धारा संसद तथा राज्य विधानमंडलों में अनुसूचित जातियों के लिए सीटों का आरक्षण बताती है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी धारा 330 व धारा 332। मतलब धारा 330 व 332 संसद तथा राज्य विधानमंडलों में अनुसूचित जातियों के लिए सीटों का आरक्षण बताती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंचायती राज प्रणाली में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 33%। मतलब पंचायती राज प्रणाली में महिलाओं के लिए लगभग 33% सीटें आरक्षित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से जवाबदेह होता है। तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी लोकसभा को। मतलब भारत में मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से लोकसभा को जवाबदेह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रपति। मतलब उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय गणतंत्र में किसी राज्य की सदस्यता है। तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए अनिवार्य। मतलब भारतीय गणतंत्र में किसी राज्य की सदस्यता अनिवार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का घटक नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए सत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र का अर्थ क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी धर्म विरहित राष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आधुनिक समय में विधि का एकमात्र साधन है। तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी शासन। मतलब आधुनिक समय में विधि का एकमात्र शासन शासन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सामाजिक समता से क्या अभिप्राय है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी समाज में भेदभाव न होना। मतलब सामाजिक समता से समाज में भेदभाव न होने से अभिप्राय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किन दो प्रकार से नागरिकता प्राप्त होती है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए नैसर्गिक एवं अंगीकृत से। मतलब नैसर्गिक एवं अंगीकृत दो प्रकार से नागरिकता प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा राजनीतिक अधिकार नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी शिक्षा का अधिकार। मतलब शिक्षा का अधिकार राजनीतिक अधिकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसके समक्ष पेश करेंगे? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए उपराष्ट्रपति के। मतलब भारत में राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति के समक्ष पेश करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान की किस अनुसूची में क्षेत्रीय 22 भाषाएं सम्मिलित की गई हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी आठवीं अनुसूची में। मतलब संविधान की आठवीं अनुसूची में क्षेत्रीय 22 भाषाएं सम्मिलित की गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए प्रधानमंत्री। मतलब योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गरीबी हटाओ नारे के साथ किसका नाम जुड़ा है? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number D Indira Gandhi का। मतलब गरीबी हटाओ नारे के साथ इंदिरा गांधी का नाम जुड़ा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष यूएसए संविधान के समान है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए मौलिक अधिकार। मतलब भारतीय संविधान का मौलिक अधिकार पक्ष यूएसए के संविधान के समान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 24 अक्टूबर को। मतलब संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम व्यक्ति कौन हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number A Atal Bihari Vajpayee. मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम व्यक्ति अटल बिहारी वाजपेयी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ ने निम्नलिखित में से कौन से दिन मानव अधिकारों का घोषणा पत्र स्वीकृत किया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी 1948 में। मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ ने 1948 में मानव अधिकारों का घोषणा पत्र स्वीकृत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितने जज होते हैं? तो उसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी 15। मतलब अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में 15 जज होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र से जुड़ा पहला विशिष्ट संगठन कौन सा है? तो उसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ से जुड़ा पहला विशिष्ट संगठन अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी वाशिंगटन में। मतलब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय वाशिंगटन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी जर्मनी देश। मतलब रूस, जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका और इंग्लैंड में जर्मनी देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अंतर्गत कुल कितने राष्ट्र हैं? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 193। मतलब विश्व स्वास्थ्य संगठन के अंतर्गत लगभग कुल 193 राष्ट्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद की सदस्य संख्या है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 15। मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद की सदस्य संख्या 15 है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंटरनेशनल कम्युनिकेशन यूनियन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो उसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी जेनेवा में। मतलब इंटरनेशनल कम्युनिकेशन यूनियन का मुख्यालय जेनेवा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी 5 जून को। मतलब विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रेड क्रॉस का संस्थापक कौन था? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number C J H Dunant. मतलब रेड क्रॉस का संस्थापक जे एच ड्यूनांट था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ कब अस्तित्व में आया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी 1945 को। मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ 1945 को अस्तित्व में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए हेग में। मतलब अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय हेग में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ की आम सभा की अध्यक्ष एकमात्र कौन भारतीय महिला बनी थी? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number D Vijay Lakshmi Pandit. मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ की आम सभा की अध्यक्ष एकमात्र भारतीय महिला विजय लक्ष्मी पंडित बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्ण भेद के विरुद्ध संयुक्त राज्य सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो उसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी डरबन में। मतलब वर्ण भेद के विरुद्ध संयुक्त राज्य सम्मेलन डरबन में आयोजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य का कार्यकाल कितना है? तो उसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 2 वर्ष। मतलब संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य का कार्यकाल 2 वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सर्वाधिक बार निषेधाधिकार का प्रयोग किस देश ने किया? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए रूस देश ने। मतलब संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सर्वाधिक बार निषेधाधिकार का प्रयोग रूस देश ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यूएनडीपी का पूरा नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा आपका option number B United Nations Development Programme. मतलब यूएनडीपी का पूरा नाम यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी जेनेवा में। मतलब यूनेस्को का मुख्यालय जेनेवा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसके बाद नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आपका, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में दो शब्द समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष जोड़े गए थे? इसके चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए अट्ठाईसवें, बी चालीसवें, सी बयालीसवें, डी बावनवें। तो इसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल न भूलें। आशा करते हैं दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं आपका स्कोर कितना रहा, मतलब इन 50 प्रश्नों में से आपको पहले से कितने पता थे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।